आजकल N type panels का बहुत चर्चा है, बहुत सारे लोग कंफ्यूज हैं कि पी टाइप पैनल लगाएं, बाईफेशियल लगाएं या N type panel लगाएं। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि N type panels क्या होते हैं, किन ब्रांड्स में N type panels आते हैं और क्यों N type panels बाकी पैनलों से बेहतर हैं। ये तमाम चीज़ें जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो पसंद आती है तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है वकास खलीक और Smart Solar की आज की वीडियो solar panels में आने वाली एक नई टेक्नोलॉजी के बारे में है। यह है N type panels. P type और N type panels के अंदर जो मेजर डिफरेंसेस हैं या जो PN junction की मेजर डिटेल्स जानने के लिए आप मेरी एक पुरानी वीडियो है वो आप देख सकते हैं, आई के निशान के ऊपर क्लिक करके भी उसको देख सकते हैं और मैं डिस्क्रिप्शन में भी इसका लिंक डाल दूंगा जिसमें मैंने ये बताया हुआ है कि क्यों पी टाइप और N type panels में क्या डिफरेंस है, इनकी केमिकल कंपोजिशन क्या होती है। लेकिन आज की video particularly N type panels के बारे में होगी। आजकल जब भी आप पैनल लेने जाएं तो पहले ये होता था कि जी मोनोक्रिस्टलाइन लें या पॉलीक्रिस्टलाइन लें या थिन, थिन फिल्म लें, लेकिन आजकल उससे ज़्यादा मज़ीद, अ, नई टेक्नोलॉजीज़ आ गई हैं, टॉपकॉन टेक्नोलॉजीज़ आ गई हैं या N type आ गई हैं। तो वीडियो बनाने का मकसद ये था कि आपको ये पता चल जाए कि N type panel की क्या टेक्नोलॉजी क्या होती है और क्यों N type panel बाकी पैनलों से मुख्तलिफ होता है। बेसिकली ये एक नई टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स हैं। इससे पहले जितने भी पैनल्स बन रहे थे मोनोक्रिस्टलाइन में पी टाइप पैनल जो 550 वाट के पैनल्स होते थे या 450 वाट के पैनल्स होते थे वो पी टाइप panels ही होते थे। पी टाइप panels के अंदर बेसिकली solar पैनल के जो सेल्स होते हैं उसके अंदर जो मेजर जो केमिकल इस्तेमाल होता है वो सिलिकॉन होता है। सिलिकॉन अकेला कंडक्टिविटी नहीं करता, इसकी कंडक्टिविटी को बेहतर बनाने के लिए और इसको अंदर से करंट को, इसमें से लाइट को डीसी करंट कन्वर्ट करने के लिए इसके साथ इस अदर केमिकल्स की डोपिंग करनी पड़ती है। नॉर्मली इससे पहले बोरोन की डोपिंग होती थी जो कि पी टाइप panels बनाते हैं। बोरोन की डोपिंग करते हुए क्या होता है कि उसके अंदर एक इलेक्ट्रॉन कम होता है। पी टाइप panels बनाने के लिए बोरोन की डोपिंग की जाती थी। डोपिंग से मुराद ये होता है कि सिलिकॉन के अंदर बोरोन को मिक्स किया जाता है। उससे क्या होता है कि बोरोन की डोपिंग से जो पैनल होता है वो पॉजिटिवली चार्ज ज़्यादा रहता है। जब ज़्यादा पॉजिटिवली चार्ज होता है तो उसमें करंट की कंडक्टिविटी कम होती है। और इसके अलावा बोरोन की जब ऑक्सीजन के साथ मिक्सिंग होती है, जैसे ही वो लाइट में आते हैं solar panels, तो पहले ही साल पहले ही महीने में लाइट इंड्यूस्ड डिग्रेडेशन की वजह से उसकी, क्योंकि लाइट इंड्यूस्ड डिग्रेडेशन ज़्यादा होती है तो पहले ही महीने में वो 10% उसकी एफिशिएंसी कम हो जाती है। मतलब जो 100% एफिशिएंसी वाला पैनल होता है वो 90 पे आ जाता है। वेयर एज जब N type panel बनाए जाते हैं तो N type panels के अंदर क्या होता है कि इस N type के अंदर फास्फोरस की डोपिंग की जाती है। फास्फोरस की डोपिंग करने के बाद पैनल के अंदर नेगेटिव चार्ज ज्यादा हो जाता है, मतलब उसमें इलेक्ट्रॉन ज्यादा हो जाते हैं, कॉन्सिक्वेंटली उसमें करंट कंडक्टिविटी भी बेहतर हो जाती है और फोरस, फास्फोरस की जो लाइट इंड्यूस्ड डिग्रेडेशन होती है वो कम होती है। मतलब लाइट के अंदर जब solar पैनल को बनाने के बाद एक्सपोज किया जाता है तो पैनल्स अपनी, अ, जो एफिशिएंसी है कम डाउन करता है, वो अपनी उसकी लाइफ भी ज़्यादा हो जाती है। जो नॉर्मल पी टाइप पैनल होते थे वो 10-10 साल वारंटी वाले थे, लेकिन N type panel जो हैं वो 12 साल या 15 साल वारंटी वाले पैनल्स आ रहे हैं। प्लस इनके अंदर करंट कंडक्टिविटी ज़्यादा होती है, इनकी वारंटी भी ज़्यादा होती है, इनकी एफिशिएंसी भी ज़्यादा होती है।
वही साइज़ में जो 550 वाट का पैनल होता था उसी डायमेंशन के अंदर N type panel 575 या 580 वाट के पैनल्स आ रहे हैं। तो मतलब ये स्पेस भी कम कवर करते हैं, इनकी लाइट इंड्यूस्ड डिग्रेडेशन की वैल्यू भी बेहतर है और ये डिग्रेड भी कम होते हैं, इनकी लाइफ भी इसी वजह से ज़्यादा होती है। अब आ जाती है प्राइसिंग की बात। प्राइसिंग से मैं सिर्फ 2 या 3 रुपए पर वाट पाकिस्तान में इनकी प्राइसेस का डिफरेंस है पी और N type पे पैनल के अंदर। इंटरनेशनली एक आधे सेंट का फर्क है। नई टेक्नोलॉजी के जितने भी प्लांट्स बन रहे हैं वो सारे के सारे N type panels में बन रहे हैं। कैनेडियन, जिनको, लॉन्जी या ट्रीना, इन तमाम कंपनीज ने N type panels बनाना शुरू कर दिए हुए हैं। पाकिस्तान में इस वक्त N type panels के अंदर कैनेडियन या जिनको के पैनल्स आ रहे हैं और बहुत नियर फ्यूचर में ट्रीना के या, अ, लॉन्जी के पैनल्स भी आना शुरू हो जाएंगे। लॉन्जी में हाइमो 7 की सीरीज जो आएगी वो शायद N type panels होगी, लेकिन अभी नियर फ्यूचर में वो नहीं आ रही। मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, ये वीडियो बना रहा हूँ अक्टूबर 2023 में, तो ऑब्वियसली टाइम के साथ साथ चीज़ें चेंज होती रहती हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको आज की वीडियो के बाद ये पता चल गया होगा कि N type panels के अंदर ऐसी क्या खसूसियत है कि जो इसको बाकी पैनल से मुनफरिद बनाती है। एफिशिएंसी की बात मैं इसमें मेंशन करता चलूँ कि N type के पैनल्स की एफिशिएंसी शुरू ही 22% से आती है और पी टाइप के पैनल्स मैक्सिमम इक्कीस अशारिया पाँच या इक्कीस अशारिया आठ परसेंट एफिशिएंसी तक जाते थे, लेकिन N type panels 23, 24 या इवन 25% एफिशिएंसी वाले पैनल्स भी आ रहे हैं। लेकिन कमर्शियली इस वक्त मार्केट में जो अवेलेबल हैं वो बाईस अशारिया पाँच परसेंट एफिशिएंसी वाले पैनल्स हैं। मतलब उसमें उसी जगह पे जहाँ पे 550 वाट का पैनल होता था उसी जगह पे उसी स्पेस पे 580 वाट की आउटपुट मिलेगी। प्लस N type के अंदर जो नई टेक्नोलॉजीज के जो नए साइज़ के पैनल्स आ रहे हैं 610 वाट के या 690 वाट के जो पैनल्स आ रहे हैं वो भी N type के अंदर ही आ रहे हैं। उसकी वजह से आपको वायरिंग की कॉस्ट कम आएगी, आपके सिस्टम के अंदर इंस्टॉलेशन कॉस्ट कम आएगी, ब्रेकर्स की कॉस्ट कम आएगी, फ्रेमिंग की कॉस्ट कम आएगी। बड़े सिस्टम्स के अंदर N type के पैनल्स लगाने से आपको मजीद फ़ायदा होगा, आपकी बहुत सारी जो कॉस्ट हैं वो बच जाएंगी, क्योंकि इक्विपमेंट के अदर इक्विपमेंट की भी अच्छी खासी कॉस्ट होती है। जब वो कम लगेगा, उसी जगह पे पैनल बड़ा होगा, साइज़ कम होगा, तो ऑब्वियसली वो चीज़ें कम इस्तेमाल होंगी। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको इस वीडियो के बाद ये पता चल गया होगा कि N type panels क्यों बाकी पैनल से मुन-, मुनफरिद हैं और क्या इसके एडवांटेजेस हैं। वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.